Hello and welcome to all of you on GA by Piyush sir YouTube channel, that is the one stop center of GA, GK, GS and current affair news. तो दोस्तों सबसे तेज, सबसे पहले, सबसे ज्यादा करंट अफेयर लेकर के आ चुके हैं आपके पीयूष सर। तो फटाफट से जुड़ जाइए, सेशन को एक बार दबा के शेयर करते हैं दोस्तों। चलिए दोस्तों शुरू करते हैं आज की क्लास को ताबड़तोड़ तरीके से। मेरी तबीयत नहीं ठीक है तो मैं आज आप लोगों को खड़े होके नहीं पढ़ा पा रहा हूँ, लेकिन जो है आपको कंटेंट पूरा मिलेगा। मेरी हिम्मत नहीं है खड़े होके पढ़ाने की, तो मैं जो है यहाँ पे बैठ गया हूँ। और आप लोग को कल क्लास नहीं हो पाई थी तबीयत खराब की वजह से, इसलिए ये क्लास जरूरी है। तो 11 और 12 जनवरी की क्लास दोस्तों शुरू हो चुकी है ताबड़तोड़ तरीके से। पीडीएफ आपको टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगा। गुरुमंत्र बैच में आप लोग इनरोल कर ले जिन लोगों ने नहीं किया है। जो लोग इंटरव्यू की तैयारी कर रहे हैं एसबीआई पीओ के, वो लोग 4 पीएम की क्लास देखिए, और जो लोग मेंस की तैयारी कर रहे हैं sbi clerk की, वो लोग 4 पीएम और 6 पीएम दोनों क्लास देखिए, ठीक है। 6 पीएम मतलब प्रायोरिटी में। तो इस बैच में आपको दोनों क्लास मिल रही है। 4 पीएम पे बेसिक बैंकिंग अवेयरनेस और इंश्योरेंस अवेयरनेस पढ़ाऊंगा, पढ़ा रहा हूं, और 6 पीएम पे आपको 6 मंथ करंट अफेयर का बैंकिंग पोस्टमार्टम करा रहा हूं, ठीक है। लिंक यहाँ पे डिस्क्रिप्शन में दे दिया गया है और यहाँ पे आपको कमेंट में भी है, ठीक है। वीकली करंट अफेयर संडे को होता है। दिसंबर मंथली कंप्लीट हो चुका है। निजा मैम क्लास 10 बजे होती है। बहुत सारी प्लेलिस्ट यहाँ पे मौजूद है। बेस्ट 200 सीरीज अपनी शुरू हो चुकी है दोस्तों रात को 9 बजे। sbi clerk और जितने भी एग्जामिनेशन है इधर बीच के उन सभी के लिए। ओके, क्लियर है। चलिए तो दोस्तों आइए शुरू करते हैं। देखिए अटल सेतु, जिसे कि मुंबई ट्रांस हार्बर लिंक कहा जा रहा है, उसका आज उद्घाटन है, जिसका नाम है अटल बिहारी सेवारी नावा शेवा अटल सेतु। ये ये मराठी नाम है जो कि महाराष्ट्र में दोस्तों शुरू किया गया है इसको। और ये मुझे लगता है भारत का सबसे लंबा ब्रिज होगा, करीब 22 किलोमीटर का ब्रिज है, जिसमें 16.5 किलोमीटर तो सी ब्रिज है और 5.5 किलोमीटर एलिवेटेड रोड ब्रिज है, और 6 लेन का दोस्तों ये ब्रिज है। ये अपने आप में एक बहुत बड़ा जो है रिवॉल्यूशन है अगर कहा जाए रोड इंफ्रास्ट्रक्चर के क्षेत्र में, रोड इंफ्रास्ट्रक्चर के क्षेत्र में, ठीक है। बात समझ में आ रही है? चलिए, तो नहीं कल मेरी तबीयत नहीं ठीक थी अमित सिंह जी, तो कल भी नहीं आ, क्लास हुई थी, आज भी नहीं हो पाती, लेकिन मैंने हिम्मत किया कि चलो बैठ के पढ़ा देंगे, बच्चों का नुकसान नहीं होना चाहिए। तो दोस्तों ये जो है आज मोदी जी इसका उद्घाटन करेंगे ताबड़तोड़ तरीके से।
ये जो है सेवारी साउथ मुंबई से शुरू होगा और चिरले नवा सेवा नवी मुंबई में जो जुड़ेगा। तो यानी साउथ मुंबई को नवी मुंबई से जोड़ रहा है ये आपका trans harbour, Mumbai trans harbour link, जिसका नाम अटल जी के नाम पे रखा गया। ये अटल जी के नाम पे रहेगा। ये उसी दिन घोषित हुआ था दोस्तों जबकि बांद्रा वर्सोवा लिंक, बांद्रा वर्सोवा लिंक को वीर सावरकर जी के नाम से रखा गया था। बांद्रा वर्सोवा लिंक को किसके नाम से रखा गया था? वीर सावरकर जी के नाम से रखा गया था। दोस्तों मोदी जी आ रहे हैं तो जाहिर सी बात है कि पूरा एकदम शहर बस रहा होगा, एकदम नए तरीके से सज रहा होगा। तो आप देख सकते हैं चौदह माइल यानी बाईस किलोमीटर का ये India's longest bridge Atal Setu linking central Mumbai with fastest fast growing commercial hub across Arabian Sea, अरब सागर पर दोस्तों ये ब्रिज है, ये भी याद रखिए। और आप देख सकते हैं इस फोटो में एक तरफ भारत का झंडा लेकर के शिवाजी हैं, दूसरी तरफ दोस्तों एक नेवी का ऑफिसर है जो कि शिवाजी महाराज का झंडा लेकर के हैं, और इस तरीके से पीछे नेवी का भी झंडा है और उसमें शिवाजी महाराज के अष्टकोणीय जो सिंबल दिया गया है। इन सब का जिक्र करता हुआ ये बहुत बड़ी बात कहता हुआ ये फोटो अपने आप में बता रहा है कि भारत का जो मरीन या नेवी आर्मी थी वो करी शिवाजी ने शुरू करी थी, भारत के मराठा साम्राज्य ने इसको शुरू करी थी। छत्रपति शिवाजी महाराज की अष्टकोणीय सिंबल को इसीलिए इंडिया की नेवी के नए वाले इंसाइन में रखा गया है, नए वाले पताके में जगह दी गई है और गुलामी की मानसिकता वाले सेंट जॉर्ज क्रॉस को हटा दिया गया नेवी के झंडे में से। दोस्तों क्लीनेस्ट सिटी का जो अभी स्वच्छ सर्वेक्षण हुआ, Surat Indore cleanest city Maharashtra top state घोषित हुआ है। इंदौर महाराष्ट्र नंबर वन पे दोस्तों, इंदौर जो है सिटी में नंबर वन पे, महाराष्ट्र स्टेट में नंबर वन पे, सूरत भी नंबर वन पे है दोस्तों इस बार याद रखिएगा। तो दोनों इस बार क्लीनेस्ट सिटी घोषित हुए हैं और तीसरे नंबर पे नवी मुंबई कहा जा रहा है। अब बताओ इसमें दूसरा नंबर कहाँ गया? अगर दोनों पहले नंबर पे है तो फिर तीसरे नंबर आ गया, दूसरा नंबर इस बार गायब दिख रहा है। ग्रेटर विशाखापट्टनम चौथे नंबर पे है दोस्तों, पांचवें नंबर पे है भोपाल। ये पांचों आप सिटी याद रखिए, नवी मुंबई, विशाखापट्टनम और भोपाल।
ठीक है। विशाखापट्टनम आंध्र प्रदेश का हो गया कैपिटल एक तरीके से, भोपाल हो गया आपका एमपी का कैपिटल, नवी मुंबई हो गया महाराष्ट्र का कैपिटल, गुजरात में सूरत और इंदौर तो हमेशा जो है ये टॉप पे रहते हैं एमपी के इंदौर। तो आपको बस तीन कैपिटल है और दो इंदौर और सूरत है जो पहले नंबर पे। स्टेट में अगर आए तो दोस्तों महाराष्ट्र पहले नंबर पे है, एमपी दूसरे पे है, छत्तीसगढ़ तीसरे पे है, उड़ीसा चौथे पे है और तेलंगाना पांचवे पे है। ये बात याद रखेंगे। ओके, क्लीनर। चलिए इसके बाद दोस्तों टॉप टेन क्लीनेस्ट सिटी की बात करें अगर पॉपुलेशन मोर देन वन लाख, तो यहाँ पे आपका greater Visakhapatnam, Bhopal, Vijayawada, New Delhi, Tirupati, greater Hyderabad और पुणे, ये ये सब भी है जिसको आपको याद रखेंगे टॉप थ्री के अलावा। ठीक है, अगर स्टेट की बात करें तो दोस्तों महाराष्ट्र है, मध्य प्रदेश है, छत्तीसगढ़ है, उड़ीसा है, ठीक है, उसके बाद तेलंगाना है, आंध्र प्रदेश है, पंजाब है, गुजरात है, उत्तर प्रदेश है, तमिलनाडु है, सिक्किम है, कर्नाटका है, गोवा है, हरियाणा है, बिहार है। अगर दोस्तों छोटे शहरों की बात करें कि एक लाख से कम की आबादी में, तो सासवाड़ और लोनावाला जो महाराष्ट्र के हैं वो दोस्तों, और छत्तीसगढ़ का पॉटम पाटन, ये तीनों टॉप थ्री में है। ठीक है, ओके। उसके बाद मध्य प्रदेश का महू कैंटोनमेंट बोर्ड, इसको क्लीनेस्ट कैंटोनमेंट बोर्ड घोषित किया गया है। वाराणसी और प्रयागराज in Uttar Pradesh won the two top award for the cleanest Ganga town. तो क्लीनेस्ट गंगा टाउन का अवार्ड वाराणसी और प्रयागराज को मिला है। Chandigarh won the award for the safest city for sanitation worker. Sanitation worker के लिए सबसे सेफेस्ट सिटी चंडीगढ़ चुना गया है। ठीक है, बात समझ में आ रही है? चलिए बहुत बढ़िया। तो दोस्तों मध्य मध्यम ग्राम, कल्याणी और Howrah, all city in West Bengal have the obvious distinction of being placed at the bottom of the list, while the state at the end of the list were Rajasthan, Mizoram and Arunachal Pradesh. यानी राज्यों में राजस्थान, मिजोरम और अरुणाचल प्रदेश बॉटम में थे और वेस्ट बंगाल के तीन शहर बॉटम में थे, मध्यम ग्राम, कल्याणी और हावड़ा। ठीक है दोस्तों, इस बार की क्लीनेस्ट क्लीनलीनेस सर्वे जो हुआ है उसका जो थीम है वो है waste to wealth, while for 2024 it is reduce, reuse and recycle. यानी 2023 वाला था वेस्ट टू वेल्थ और 2024 वाली थीम है reduce, reuse and recycle, reduce, reuse and recycle, triple R, S S Rajamouli. <laughs> चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं। UPI apps now enable to get remittance from Singapore. अब यूपीआई ऐप में जो है रिमिटेंस सिंगापुर से आ सकेगा। यूपीआई ऐप इनेबल हो गया है सिंगापुर में। Indian can receive remittance from Singapore directly into their bank account in real time through major UPI and bank apps such as SBI, Axis Bank, ICICI Bank. NPCI said this facility can be accessed by Bhim, PhonePe, Paytm app users. Cross border linkage between UPI and Singapore Pay Now, Singapore के पे नाउ के साथ टाई अप हुआ है। ठीक है, तो ये दोस्तों बहुत अच्छा बात हुआ है कि इंडियन डायस्पोरा को डायरेक्टली उनके बैंक अकाउंट में पैसे भेजने की यूपीआई के माध्यम से अनुमति मिल गई है। इससे इंडिया में ज्यादा से ज्यादा रिमिटेंस और आ सकेगा, क्योंकि यूपीआई से पैसे भेजना बहुत आसान है। दोस्तों इंडियन रेलवे ने कैलेंडर वर्ष 2023 में 6577 रूट किलोमीटर विद्युतीकरण हासिल किया है। भारतीय रेलवे ने किस वर्ष तक दुनिया की सबसे बड़ी हरित रेलवे बनने का लक्ष्य रखा है? Indian Railway has achieved 6577 route kilometre electrification in the calendar year. The Indian Railway has set a target to become the world largest green railway by which year? तो दोस्तों यहाँ पे 2030 तक जो है इन्होंने लक्ष्य रखा है। 2030 तक इन्होंने पूरी तरीके से ग्रीन रेलवे, पूरे तरीके से इलेक्ट्रिफिकेशन, पूरी तरीके से नेट जीरो करने का लक्ष्य रखा हुआ है। अभी तक 14 राज्यों में दोस्तों 100% रेलवे इलेक्ट्रिफिकेशन रेलवे कर चुकी है। रेलवे के मंत्री हैं अश्विनी वैष्णव जी। दोस्तों नई दिल्ली में कला उत्सव का आयोजन किस मंत्रालय ने किया है? तो ये मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन ने दोस्तों जो है कला उत्सव का आयोजन किया है 10 जनवरी को। धर्मेंद्र प्रधान जी हमारे देश के एजुकेशन मिनिस्टर हैं और साथ ही स्किल डेवलपमेंट मिनिस्टर भी हैं। तो दोस्तों अभी स्किल के क्षेत्र में अगर देखा जाए तो सबसे ज्यादा हमारे स्किल्ड लेबर किस देश में जाते हैं? तो दोस्तों सऊदी अरबिया में जाते हैं, यूएई में जाते हैं, कतर में जाते हैं, जापान में जाते हैं। इन देशों में दोस्तों जो है सबसे ज्यादा हमारे स्किल्ड लेबर जाते हैं जिनकी डिमांड है। शिक्षा राज्य मंत्री अन्नपूर्णा देवी भी इस समारोह में विशिष्ट अतिथि के रूप में उपलब्ध थी। तो नई दिल्ली में दोस्तों इस कला उत्सव का आयोजन 9 से 11 जनवरी को किया जाएगा।
जिसमें बहुत सारे जो है क्षेत्रों में, स्वर संगीत में, शास्त्रीय में, वाद्य संगीत में, नृत्य में, लोक नृत्य में, दृश्य कला में, स्वदेशी खिलौने में, खेल में, नाटक में बच्चों को दोस्तों पार्टिसिपेट कराया जाएगा। करीब 36 राज्य और केंद्र शासित प्रदेश है हमारे देश में। केंद्रीय विद्यालय और नवोदय विद्यालय के लगभग 700 छात्र इन सभी शैलियों में अपनी कला का प्रदर्शन करेंगे। दोस्तों भारत जुलाई 2024 में पहली बार नई दिल्ली में यूनेस्को की वर्ल्ड हेरिटेज समिति के किस सत्र की मेजबानी करेगा? दोस्तों इसका मतलब है इस बार वर्ल्ड हेरिटेज कमेटी की मीटिंग अगर यहाँ होगी तो वर्ल्ड हेरिटेज साइट इंडिया को मिलने वाला है, क्योंकि भाई मोदी जी एक दो तो अप्रूव करा ही लेंगे। पिछली बार मुझे याद है कि सऊदी अरब में हुआ था तो इकतालीसवां वर्ल्ड हेरिटेज साइट चुना गया था शांति निकेतन, और बयालीसवां चुना गया था होयसला के तीन मंदिर। अब इस बार तो इंडिया में ही हो रहा है और वो फोर्टी सिक्स्थ सेशन हो रहा है। यूनेस्को की बात करें दोस्तों तो यूनेस्को जो है वो 16 नवंबर 1945 को आई थी, पेरिस में हेडक्वार्टर है, ऑड्रे अजोले मैडम हेड है। ठीक है, तो ये हमारे देश के लिए एक बहुत बड़ा माइलस्टोन है। विश्व धरोहर समिति में 21 सदस्य देश के प्रतिनिधि शामिल होते हैं और वर्ल्ड हेरिटेज साइट चुनते हैं। ठीक है, यूनेस्को का फुल फॉर्म है United Nation Educational Scientific and Cultural Organisation. इसके मेंबर कंट्री है 193। कल एक बच्चे ने कमेंट लिखा था कि सर 40 जो है 194 है, एक बार चेक करना तुम लोग। श्रीलंका के शिक्षा मंत्री डॉक्टर सुशील प्रेम जयंता ने कहा कि आईआईटी मद्रास का एक नया कैंपस श्रीलंका में शुरू किया जाएगा। कहां शुरू किया जाएगा दोस्तों? आईआईटी मद्रास ने अपना एक कैंपस तंजानिया के जांजीबार में ओपन किया और आईआईटी दिल्ली ने अपना एक कैंपस अबू धाबी में ओपन किया था, संयुक्त अरब अमीरात यूएई में। और अब आईआईटी मद्रास का एक नया कैंपस श्रीलंका के कैंडी में ओपन किया जाएगा। ये भी दोस्तों क्वेश्चन एग्जाम में आएगा, क्योंकि आईआईटी दिल्ली और आईआईटी मद्रास का कैंपस जो पहला खुला था वो तो एग्जाम में आया ही था, अब इसके भी आने की पूरी चांसेस है। ओके, क्लियर है? देखिए अब आईआईटी दिल्ली अबू धाबी में एक नया परिसर का उद्घाटन होने वाला है। अफ्रीकी देशों की शैक्षिक आवश्यकताओं को संबोधित करते हुए जांजीबार में अपनी उपस्थिति आईआईटी मद्रास ने पहले से ही कर ली है। अभी दोस्तों ऑस्ट्रेलिया की दो यूनिवर्सिटी, वोलोंगोंग यूनिवर्सिटी और डाइकिन यूनिवर्सिटी, वो भी इंडिया की गांधीनगर में गिफ्ट सिटी में गुजरात में आ चुकी है। दोस्तों कॉमर्शियल मिनिस्ट्री ने टास्क फोर्स सेटअप किया है to identify and resolve trade barrier being faced by exporters.
Which of the following Indian exports routinely faced high trade barrier? Trade barrier मतलब अगर आप international पैरामीटर पे अपने फसलों को नहीं उगाएंगे तो वो रोक दिए जाएंगे, वो देश लेने से मना कर देगा। ट्रेड बैरियर्स खासकर चिली में हो रहे हैं, टी में हो रहे हैं और बासमती राइस में ट्रेड बैरियर्स का सामना करना पड़ रहा है। इसके लिए commerce and industry minister Piyush Goyal ji ने एक टास्क फोर्स बनाया है कि देखिए भैया क्या दिक्कत है, इस सज्जन को क्या परेशानी है। भारत को अमेरिका, चीन और जापान जैसे देशों में गैर व्यापार बाधाओं को हटाने के लिए तेजी से काम करने की जरूरत है। इसने घरेलू प्रणालियों को उन्नीत करने के लिए कहा है। ऐसे मामले में जहां गुणवत्ता के मुद्दों के कारण भारतीय प्रोडक्ट को अस्वीकार कर दिया जाता है और यदि अनुचित मानक या नियम नई दिल्ली से निर्यात में बाधा डालना जारी रखते हैं तो जवाबी कार्रवाई करना। भारतीय निर्यात जिन्हें नियमित रूप से उच्च बाधाओं का सामना करना पड़ता है उनमें मिर्च, चाय और बासमती चावल शामिल है। दोस्तों वर्ष 2023 काफी अंतर से रिकॉर्ड के अनुसार इस प्लेनेट का सबसे गर्म वर्ष था और संभवतः पिछले एक लाख साल में दुनिया का सबसे गर्म वर्ष था। याद रखिए दोस्तों, यह डेटा निम्नलिखित में से किसके द्वारा पब्लिश किया गया कि 2023 प्लेनेट का हॉटेस्ट ईयर था। तो दोस्तों ये जो है European Union's Copernicus climate change service के द्वारा जो है इसे पब्लिश किया गया। ठीक है, 1850 से लेकर के अब तक के वैश्विक तापमान रिकॉर्ड में 2023 सबसे गर्म वर्ष था, जब पेड़ के छल्लों और ग्लेशियरों में हवा के बुलबुले जैसे स्रोतों से पेलियोक्लाइमेटिक डेटा रिकॉर्ड के आधार पर जांची गई है। बुनटेम्पो ने कहा कि यह पिछले एक लाख साल में सबसे गर्म होने, होने की बहुत बड़ी संभावना है। औसतन 2023 में ग्रह उन्नीस सौ, 1850 से 1900 तक जो पूर्व औद्योगिक काल की तुलना में 1.48 डिग्री सेल्सियस अधिक गर्म था, जब मनुष्यों ने औद्योगिक पैमाने पर फोसिल्स ईंधन जलाना शुरू किया था। फोसिल्स मतलब कोयला वोयला, जिससे वायुमंडल में कार्बन डाइऑक्साइड पंप हुआ था। 2015 में जो पेरिस समझौता हुआ था सीओपी 21 में, इसमें ग्लोबल वार्मिंग को डेढ़ डिग्री सेंटीग्रेड का से अधिक होने से रोकने की कोशिश करने पर सहमति व्यक्त की गई थी।
ग्लोबल वार्मिंग को डेढ़ डिग्री सेंटीग्रेड से अधिक होने से रोकने पर सहमति व्यक्त की गई थी ताकि इसके गंभीर परिणामों से बचा जा सके। यह पहला वर्ष भी था जिसमें हर दिन पूर्व औद्योगिक समय की तुलना में एक डिग्री सेंटीग्रेड से अधिक था। हर दिन एक डिग्री सेंटीग्रेड अधिक गर्म था, सोचिए। भूटान के शेरिंग तोबगे दोस्तों प्रधानमंत्री बने हैं। वो कौन सी बार प्रधानमंत्री बने हैं? वो दोस्तों दूसरी बार प्रधानमंत्री बने। दोस्तों कल मैंने आपको बताया था कि शेख हसीना पांचवी बार प्रधानमंत्री बनी है और मैं आपको बताऊं कि शेख हसीना की पूरी स्टोरी मैंने बताई थी, कैसे उनके तीनों भाइयों को मार दिया गया, उनके मां को मार दिया गया, उनके बाप को मार दिया गया, उनके चाचा को मार दिया आर्मी ने। आर्मी ने उनके जितने रिश्तेदार थे उनको जेल में मारा, उनके घरों पे जा जा के मारा, इनके मामा को, मामी को, चाचा और चाची को, सबको मार डाला और ये बच गई थी। और 1975 से इक्यासी तक भारत ने इनको शरण दी थी, इसलिए भारत की बहुत एहसानमंद है। और भारत का एहसानमंद हमेशा से बांग्लादेश रहा है। तो दोस्तों आज बांग्लादेश में जो पांच बार ये जीती हैं तो वो भारत की मेहरबानी है और वो हमेशा भारत की कृतज्ञ रहती हैं शेख हसीना जी। तो दोस्तों उनकी मैंने स्टोरी आपको पूरी बताई थी, आज मैं उस पर एक शॉर्ट्स भी बना के डालूंगा, आपको उससे फायदा मिलेगा। दो तीन शॉर्ट्स आज मैं डालूंगा जिससे आपको इतिहास की कुछ जानकारियां मिलेंगी। निम्नलिखित में से किस देश ने हिंसक ब्रह्मांडीय घटनाओं का निरीक्षण करने के लिए कमल के आकार का एक नया सैटेलाइट आइंस्टीन प्रोब लॉन्च किया है? तो ये दोस्तों चाइना ने किया है। आइंस्टीन प्रोब को किसने लॉन्च किया? चाइना ने किया है। ठीक है, क्लियर है दोस्तों। ये ना दो तिहाई बहुमत से जीती हैं। एक्चुअली में अपोजिशन ने बहिष्कार कर दिया था चुनाव का। कमल के आकार का दोस्तों सैटेलाइट भेजने का मतलब है कि चाइना भी बीजेपी का प्रचार कर रहा है, इसकी जो है इंडी अलायंस कड़े शब्दों में निंदा कर रहा है। बारह पंखड़िया है और बारह मॉडल है दोस्तों। दोस्तों केंद्रीय मंत्री पुरुषोत्तम रूपाला ने किस राज्य में एक सौ आठ दशमलव नौ एक करोड़ रुपए की लागत से पारादीप फिशी हार्बर में उन्नयन की आधारशिला रखी? Union minister Purushottam Rupala has laid the foundation stone for the upgradation of Paradip fishing harbour in which state for the 108.91 crore. तो दोस्तों ये उड़ीसा में है। पारादीप से याद आया दोस्तों लक्षद्वीप। लक्षद्वीप से आपके क्वेश्चन आ सकता है कि कितने आइलैंड्स हैं लक्षद्वीप पे? 36 आइलैंड्स हैं। लक्षद्वीप भारत का सबसे छोटा यूनियन टेरिटरी है, स्मॉलेस्ट यूनियन टेरिटरी है, सबसे कम पॉपुलेशन है दोस्तों लक्षद्वीप में, इसीलिए वहां इतनी खूबसूरती है। लक्षद्वीप में 90% से ज्यादा मुस्लिम रहते हैं।
लक्षद्वीप का लिटरेसी रेट सबसे ज्यादा है यूनियन टेरिटरी में, सबसे ज्यादा लिटरेसी रेट है लक्षद्वीप का। केरल से कनेक्टेड है इसलिए इसके ऊपर केरल का इफेक्ट है। केरल के कोच्चि से ही लक्षद्वीप जा सकते हैं। लक्षद्वीप की कैपिटल भी पूछा जा सकता है, कावारत्ती। लक्षद्वीप का साउदर्न पॉइंट जो मालदीव के सबसे नजदीक है वो भी आपसे पूछा जा सकता है, वो है मिनिकॉय। आपको दोस्तों मैंने बताया था कि इतना साफ है कि इसको ग्यारहवां बारहवां ब्लू फ्लैग सर्टिफिकेट लक्षद्वीप के ही दो आइलैंड को मिला था। मैंने आपको पिछले साल पढ़ाया था, एक कदमत नाम से था और एक मिनिकॉय थुंडी नाम से था। दोनों को ब्लू फ्लैग सर्टिफिकेट मिला था, जो एनवायरमेंट फ्रेंडली पोर्ट होते हैं उनको मिलता है ब्लू फ्लैग सर्टिफिकेट। तो लक्षद्वीप से क्वेश्चन इस बार बनेगा ही बनेगा। और कोई मिनिस्टर नहीं होता, कोई मंत्री नहीं होता, कोई विधानसभा नहीं है, क्योंकि ये केंद्र शासित प्रदेश है, क्योंकि ये एक यूनियन टेरिटरी है। पूरा पैसा मोदी जी को मिलेगा, इसलिए मोदी जी वहां टूरिज्म डेवलप करेंगे। तो दोस्तों पारादीप फिशिंग हार्बर ये कहाँ पे है, ये भी क्वेश्चन आ सकता है, उड़ीसा में है। पुरुषोत्तम रूपाला जी सागर परिक्रमा लेके चल रहे हैं, उसी बीच बीच में ये सारी चीजें भी कर रहे हैं। अब तो सागर परिक्रमा का ट्वेल्थ एडिशन जो है, बारहवीं चक्र जो है वो वेस्ट बंगाल में शुरू हो चुका है। वेस्ट बंगाल में बारहवां भी शुरू हो गया। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री ट्वेल्थ फेज, केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री डॉक्टर मनसुख मंडाविया ने किस शहर में देश की पहली स्वस्थ और स्वच्छ फूड स्ट्रीट प्रसादम का उद्घाटन किया है? देश की पहली स्वच्छ और स्वच्छ फूड स्ट्रीट प्रसादम का उद्घाटन किया है दोस्तों, तो ये किया गया है उज्जैन में। कहां किया गया मेरे दोस्त? उज्जैन में किया गया है। ओके, क्लियर है? चलिए बहुत बढ़िया। मध्य प्रदेश का भोपाल दोस्तों भारत के टॉप फाइव क्लीनेस्ट सिटी में स्थान बना लिया है, पांचवें स्थान पर है। पहले पे है इंदौर और सूरत, और तीसरे पे है नवी मुंबई, चौथे पे है ग्रेटर विशाखापट्टनम और पांचवें पे है भोपाल। दोस्तों कौन सा एयरपोर्ट 18 से 21 जनवरी तक विंग्स इंडिया 2024 का आयोजन करेगा? तो ये बेगमपेट एयरपोर्ट ने पिछली साल भी किया था हैदराबाद वाले ने, और इस बार भी करेगा। विंग्स इंडिया सिविल एविएशन का बहुत बड़ा शो है, और एरो इंडिया लड़ाकू विमानों का है जो कि बेंगलुरु में होता है, येलाहांका एयरबेस में। और ये वाला बेगमपेट एयरपोर्ट हैदराबाद में होता है। ये सिविल एविएशन मिनिस्ट्री ज्योतिरादित्य सिंधिया के अंतर्गत आता है। वैसे हैदराबाद का एक और एयरपोर्ट है जिसका नाम है राजीव गांधी एयरपोर्ट।
हैदराबाद दोस्तों खाने पीने की चीजों में मिलावट करने में सबसे टॉप पर है। वाणिज्य और उद्योग मंत्री पीयूष गोयल ने किस शहर में एक मेगा फूड शो का उद्घाटन किया है जिसका उद्देश्य इस क्षेत्र से वैश्विक व्यापार को बढ़ावा देना है? तो दोस्तों मेगा फूड शो का आयोजन ग्रेटर नोएडा में किया गया है। ग्रेटर नोएडा, नोएडा से और दूर है, मेरठ की तरफ है, जो कि नया डेवलप किया गया है और भी ज्यादा हाईटेक टेक्नोलॉजी के साथ। नोएडा गौतम बुद्ध नगर में होता है और नोएडा का फुल फॉर्म है new Okhla industrial development authority. Noida में ही गौतम बुद्ध नगर में इस बार मोटो जीपी वाला जो है कि grand prix of Bharat race हुआ था, जिसने इटली के बेजिची ने जीता था। और नोएडा के एक्सपो सेंटर को दोस्तों बेस्ट एक्सपो सेंटर का अवार्ड भी मिला था। दक्षिण एशिया का सबसे बड़ा दोस्तों ये फूड्स एंड जो है कि पेय पदार्थों का शो है, जिसमें दुनिया भर के देश भाग ले रहे हैं। जनवरी 2024 में नितिन गडकरी ने किस जगह पर 4000 करोड़ की 29 नेशनल हाईवे प्रोजेक्ट की आधारशिला रखी है? तो ये पंजाब में रखी है दोस्तों। अभी केरल में भी इन्होंने रखी थी, अभी पंजाब में भी रखी है, तो बहुत सारे प्रोजेक्ट को इन्होंने हरी झंडी दिखाई है। उत्तर प्रदेश सरकार ललितपुर में पांच गांव में 1472 एकड़ जमीन को कवर करते हुए एक क्या बना रहा है? एक फार्मा पार्क बना रहा है। एक मेडिकल डिवाइस पार्क भी गौतम बुद्ध नगर में यीडा में बना रहा है। यीडा का फुल फॉर्म है यमुना इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट अथॉरिटी। यानी कि अगर देखा जाए तो गौतम बुद्ध नगर में new Okhla industrial development authority भी है नोएडा, और यीडा भी है यमुना इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट अथॉरिटी। ठीक है, तो ये दोस्तों फार्मा पार्क और मेडिकल डिवाइस पार्क दो यूपी में बन रहे हैं। वैसे फूलपुर आंवला में क्या बना, ये मैंने आपसे क्वेश्चन पूछा था। यूपी में बिजनौर और लखनऊ में क्या बना, लखनऊ और हरदोई में कौन सा पार्क बना था, ये भी मैंने आपसे पूछा था। दोस्तों किस कंपनी ने भारत में एक लाख डेवलपर्स को एआई टेक में कौशल प्रदान करने के लिए एआई ओडिसी लॉन्च किया है? एआई ओडिसी किसने लॉन्च किया है दोस्तों, यहाँ पे ये क्वेश्चन है। तो एआई ओडिसी लॉन्च किया है माइक्रोसॉफ्ट ने। और यहाँ पे मैं आपको एक चीज बहुत अहम बताना चाहूंगा, बहुत तड़कती भड़कती सी न्यूज, अपनी एआई की वजह से, अपनी एआई इन्वेस्टमेंट की वजह से माइक्रोसॉफ्ट फिर से दुनिया की सबसे मूल्यवान कंपनी बन गई है और उसने एप्पल को पीछे कर दिया है। ये कल की न्यूज है दोस्तों। लेकिन ये माइक्रोसॉफ्ट तेजी से अब वापस से अपने वर्चस्व पे पहुंच रहा है जस्ट बिकॉज ऑफ एआई। तो एआई ने इसको वापस से मार्केट का, दुनिया का किंग बना दिया है माइक्रोसॉफ्ट को, और एप्पल पीछे चला गया है।
क्योंकि स्टीव जॉब्स के बाद से एप्पल खाली जो है इधर उधर टहला रहा है। दोस्तों किस बैंक ने एनपीसीआई के साथ साझेदारी में सम्मान रुपे क्रेडिट कार्ड लॉन्च किया है? तो, तो रुपे तो एनपीसीआई का ही है, तो सम्मान रुपे क्रेडिट कार्ड किसने लॉन्च किया है? तो ये इंडस इंड बैंक ने लॉन्च किया है। एनपीसीआई 2008 में आरबीआई और आईबीए ने मिलकर शुरू किया था। 2008 के बाद जो भी डिजिटल रिवॉल्यूशन है उसके लिए तुक्का मार सकते हो तुम एनपीसीआई। बस आरबीआई की सीबीडीसी को छोड़ देना, एनईएफटी आरटीजीएस को छोड़ देना, बाकी कुछ भी पूछे तो developed by NPCI and regulated by RBI. दोस्तों अगर रिसेंट में बैंकिंग और इंश्योरेंस सेक्टर की फैसिलिटीज की बात करें तो केनरा बैंक ने डेटा एनालिटिक्स सेंटर खोला है बेंगलोर में, जहां केनरा बैंक का हेडक्वार्टर भी है। एक अप्रैल को खुलेगा। बैंक ऑफ इंडिया ने सुपर स्पेशल एफडी लॉन्च किया है 7.5% के रेट ऑफ इंटरेस्ट से। इंडस इंड बैंक ने इंडस इंड बैंक ई स्वर्ण लॉन्च किया है, India's first corporate credit card on RuPay network. Kotak Mahindra bank ने ट्यूलिप लॉन्च किया है दोस्तों। आरबीएल बैंक ने इलेक्ट्रॉनिक बैंक गारंटी लॉन्च की है। वैसे इंडिया का पहला इलेक्ट्रॉनिक बैंक गारंटी जो है वो एचडीएफसी बैंक ने लॉन्च किया था। दोस्तों जनवरी 2024 में किस राज्य सरकार को 631 एमओयू के माध्यम से छह लाख चौसठ हजार करोड़ का इन्वेस्टमेंट प्राप्त हुआ है? बहुत बड़ी न्यूज है दोस्तों, सिक्स लाख करोड़ का इन्वेस्टमेंट आना एक समिट से। जैसे कि अभी गुजरात में वाइब्रेंट गुजरात समिट हो रहा है तो बहुत सारी इंडस्ट्रीज इन्वेस्टमेंट कर रही हैं, वैसे तमिलनाडु ने भी दोस्तों अपना इन्वेस्टर समिट किया और 631 एमओयू साइन होना एक बहुत बड़ी बात है। तो तमिलनाडु ग्लोबल इन्वेस्टर मीट हुई है दोस्तों 7 से 8 जनवरी को चेन्नई में। स्टालिन जी यहाँ के मुख्यमंत्री हैं, उनकी बुक का नाम है वन अमंग यू। इनके बेटे हैं उदयनिधि स्टालिन, जो कि आपके सनातन धर्म के लिए गंदे वर्ड यूज करते हैं, गाली और रोग के बराबर बताते हैं। और इनके दादाजी करुणानिधि जो है वो इस पार्टी के वो थे। करुणानिधि जी की मूर्ति भी तमिलनाडु में लगाई गई है। तमिलनाडु क्योंकि चेन्नई अलग ही ग्रोथ करता है, क्योंकि वो साउथ इंडिया को कवर करता है, तो इधर मुंबई गुजरात बहुत जगह डेवलपमेंट बढ़ जाता है, लेकिन तमिलनाडु को जो मिलना है वो तमिलनाडु को मिलता है और बेहतरीन काम करता है। भारत सरकार के रहमो करम पे ये नहीं जिंदा है, ठीक है। जैसे ओला फैक्ट्री सबसे बड़ी वहीं लगी, टाटा पावर देखिए वहां सत्तर हजार लगा रहा है, अदानी ग्रुप बयालीस हजार लगा रहा है, सेमकॉप छत्तीस हजार, लीप ग्रीन एनर्जी और चेन्नई पेट्रोलियम, बहुत सारे इन्वेस्टमेंट यहाँ पे है। सत्ताईस लाख नौकरियां दोस्तों वहां पे प्राप्त होंगी।
2030 तक तमिलनाडु को वन ट्रिलियन डॉलर की Economy बनाने की बात कही जा रही है। दोस्तों Economy से याद आया कि अभी महाराष्ट्र के बाद सेकंड नंबर पे गुजरात जैसे देशों को पीछे करते हुए यूपी सेकंड नंबर पे जीडीपी में आ गया है, जीडीपी में दोस्तों आ गया है, ठीक है, ओके क्लियर। चलिए, आर एन रवि यहाँ के गवर्नर हैं दोस्तों तमिलनाडु के, याद रखेंगे। भारत ने लघु उपग्रह परियोजना के लिए किस देश के साथ टाई अप किया? India has signed an MOU with which country for small satellite project? तो स्मॉल सैटेलाइट जो है दोस्तों मॉरिशस देगा, उसे भारत भेज देगा इसरो। तो मॉरिशस के जो प्रधानमंत्री हैं प्रवीण जगन्नाथ जी हैं दोस्तों, जो कि भारतीय मूल के हैं। और जब World Health Organization Global Centre for Traditional Medicine Gujarat में ओपन कर रहा था जामनगर में, तो ये भी आए थे, प्रवीण जगन्नाथ जी भी आए थे। मॉरिशस की कैपिटल है पोर्ट लुइस, रुपीज यहाँ की भी करेंसी है। मॉरिशस के राष्ट्रपति का नाम है पृथ्वीराज सिंह रूपन, ठीक है। इनके पिताजी का नाम था प्रवीण जगन्नाथ के अरविंद जगन्नाथ, और वो भी भारत, अरे वो भी भारत से उनको पद्म पुरस्कार मिल चुका है। उनकी डेथ हो चुकी है, वो प्रधानमंत्री राष्ट्रपति दोनों थे मॉरिशस के। दोस्तों इंडिया और गुयाना ने एक एमओयू साइन किया है for hydrocarbon sector. India and Malaysia sign an MOU for cooperation in broadcasting. India and Italy sign mobility and migration partnership agreement. India और रशिया ने पैक्ट साइन किया है दोस्तों आपस में कुडानकुलम न्यूक्लियर पावर प्लांट के लिए, बहुत इंपॉर्टेंट है ये। इंडिया और रशिया ने किस न्यूक्लियर पावर प्लांट के लिए किया? कुडानकुलम के लिए किया है, और वो कहाँ पे है? तो वो तमिलनाडु में है। इंडिया ने दोस्तों लाइन ऑफ क्रेडिट दिया है केन्या को, यानी लोन दिया है 250 मिलियन डॉलर का, ठीक है। अवार्ड्स एंड ऑनर्स पे आते हैं दोस्तों। तो फिल्म ओपेनहाइमर ने सर्वश्रेष्ठ ड्रामा फिल्म का गोल्डन ग्लोब अवार्ड जीता है। इसके अतिरिक्त क्रिस्टोफर नोलन की ब्लॉकबस्टर फिल्म में परमाणु बम के जनक की भूमिका के लिए सिलियन मर्फी को सर्वश्रेष्ठ ड्रामा फिल्म अभिनेता का गोल्डन, गोल्डन ग्लोब अवार्ड मिला है। ओपेनहाइमर यह फिल्म अमेरिकी वैज्ञानिक और सैद्धांतिक भौतिक विज्ञानी जे रॉबर्ट ओपेनहाइमर की सच्ची कहानी पर स्थित है, जिसे पर, जिसने परमाणु बम बनाया था। जे रॉबर्ट हाइमर किस परियोजना के पीछे के प्रतिभाशाली भौतिक विज्ञानी हैं? Film Oppenheimer won Golden Award for the best drama movie. Additionally, Cillian Murphy won a Golden Globe for best drama film actor for his role as the father of atomic bomb in Christopher Nolan's blockbuster. Oppenheimer, the film is based on the true story of US scientist and theoretical physicist J. Robert Oppenheimer, who created the atomic bomb. J. Robert Heimer is the brilliant physicist behind which project? यानी उस प्रोजेक्ट का नाम बताइए अमेरिका के, जिस प्रोजेक्ट के तहत न्यूक्लियर बम, दुनिया के पहले न्यूक्लियर बम का परीक्षण किया गया था, उसका नाम बताइए दोस्तों उसका। और मैं आपको बताऊं कि ये अवार्ड आज मिला है, ये आपके लास्ट मंथ एग्जाम में क्वेश्चन आ चुका है। ओपेनहाइमर के डायरेक्टर का नाम बताइए, तो क्रिस्टोफर नोलन। अब ये क्यों पूछा गया ये बताइए, ये क्यों पूछा गया ये अवार्ड? ये मैं आप लोग को बताना चाहता हूं कि ये मूवी का डायरेक्टर इसलिए पूछा गया क्योंकि ओपेनहाइमर बुक, ओपेनहाइमर जो मूवी है वो विवाद का कारण बन गई, क्योंकि ओपेनहाइमर जो थे जिन्होंने न्यूक्लियर बम का आविष्कार किया था वो गीता पढ़ते थे, श्रीमद् भगवत गीता पढ़ते थे। उस गीता को पढ़ने के लिए उन्होंने संस्कृत भी सीखी, लेकिन विवाद क्यों बना? ये तो अच्छी बात है। जब न्यूक्लियर बम का विस्फोट हुआ हिरोशिमा नागासाकी पे, तो इन्होंने जो है भगवत गीता को कोट किया कि भाई अपनी गिल्ट को छुपाने के लिए कि भगवान विष्णु ने कहा है, भगवान श्री कृष्ण ने कहा है गीता में कि युद्ध रोकने के लिए मुझे संहारक बनना ही होगा। और अर्जुन को जो उपदेश दिया था कि तुम नहीं मारोगे, मैं मैं संहारक हूं, I am the creator and the destroyer of the world. सृजन और संहार दोनों मेरे अंदर बसते हैं। इस बात को कोट किया था जब हिरोशिमा को और नागासाकी को पूरी तरीके से तबाह किया गया था 6 अगस्त और 9 अगस्त 1945 को। और कहीं ना कहीं उन्होंने बताया था कि वर्ल्ड वॉर को रोकने के लिए ये दोनों धमाके जरूरी थे, अगर ये नहीं होता तो वर्ल्ड वॉर आजीवन चलता रहता और करोड़ों अरबों लोग मरते रहते और अर्थव्यवस्थाएं ऐसे ही, और ये नया युग नहीं शुरू होता, ये डेमोक्रेसी वाला युग नहीं शुरू होता और साम्राज्यवादी चलता, सब एक दूसरे देश पे कब्जा ही कर रहे होते, एक दूसरे देश को गुलाम ही बना रहे होते। आज ये हुआ है, इसी वजह से भारत आजाद हुआ, इक्यावन देश आजाद हुए, जहां जहां भी उपनिवेशिक शासन था, कॉलोनियल एरा था, वो खत्म हुआ, हर जगह डेमोक्रेसी लाई गई और यूनाइटेड नेशन जैसे संस्थाओं ने डेमोक्रेसी के लिए बेहतरीन काम किया। तो दोस्तों जो है ये मैनहट्टन प्रोजेक्ट था, ये मैनहट्टन प्रोजेक्ट था।
ठीक है दोस्तों, इसके ऊपर मैंने एक शॉर्ट्स भी बनाया था जिसमें कि उस वर्ड को दिया है कि I am the destroyer and the, मतलब ओपेनहाइमर ने जो वर्ड बोला है वो मैंने बहुत अच्छा शॉर्ट्स बनाया था उस समय का, देखिएगा कब मिल जाएगा अगर आपको तो फिर से मैं डाल दूंगा आज। दोस्तों अगर हम लोग बात करें कि विवाद किस बात का हुआ था, विवाद ये हुआ था कि ओपेनहाइमर अपनी गर्लफ्रेंड के साथ अपने बेड में थे, बेडरूम पे थे, और उनकी गर्लफ्रेंड घूमते घूमते उनके टेबल पे जाती है और कहती है कि ये क्या है। वो गीता उठाती है, कहती है ये क्या है, और उसके बाद उसको समझ में नहीं आता है, पढ़ तो पाती नहीं है संस्कृत, तो वो जाकर के उनके ऊपर बैठ जाती है उनकी गर्लफ्रेंड और कहती है इसे पढ़ के सुनाओ, इसे पढ़ के मुझे सुनाओ क्या लिखा है। तो ये विवाद था कि इस सिचुएशन में आप गीता को हाथ में ली हुई हैं जिससे हिंदू भावनाएं आहत होती हैं। तो दोस्तों जो है अगर देखा जाए लिस्ट तो डायरेक्टर है, डायरेक्टर का नाम याद रखना है ओपेनहाइमर के मूवी का, Christopher Nolan. Best movie drama Oppenheimer, best movie music ये तो नहीं पढ़ना है, female, best female actor Emma Stone Poor Thing के लिए, best actor in movie drama ये सिलियन मर्फी जो ओपेनहाइमर के एक्टर हैं जिन्होंने इस आविष्कारक का रोल किया था। बाकी तो छोड़ दो, बाकी पढ़ने की कोई जरूरत नहीं है, बस बेस्ट एक्टर एक्ट्रेस ये सब पढ़ना है और बेस्ट डायरेक्टर पढ़ना है और बेस्ट मूवी पढ़नी है, चार चीज पढ़नी है। बारबी को कौन सा अवार्ड मिला है? Cinematic and box office achievement का अवार्ड मिला है बारबी को। तो दोस्तों ये जो द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान जो हिरोशिमा नागासाकी पर इस ये हुआ था, इसके एक ही महीने पहले ये मैनहट्टन प्रोजेक्ट किया गया था। परमाणु बम का विकास मैनहट्टन परियोजना या न्यू मैक्सिको में मैनहट्टन इंजीनियर जिले के प्रोजेक्ट वाई का हिस्सा था। अमेरिकी सरकार की परियोजना का लक्ष्य जर्मनों के ऐसा करने से पहले परमाणु हथियार डेवलप करना था। फिल्म ओपेनहाइमर ने सर्वश्रेष्ठ ड्रामा फिल्म का गोल्डन अवार्ड जीता है। तो दोस्तों गोल्डन ग्लोब ओपेनहाइमर के आठ नॉमिनेशन में थे और बार्बी जो है वो नौ नॉमिनेशन में थी।
दोस्तों राजस्थान की 23 साल की दिव्यकीर्ति सिंह राठौड़ को राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू से प्रतिष्ठित अर्जुन अवार्ड मिला है। वह किस खेल के लिए पहली भारतीय महिला अर्जुन पुरस्कार विजेता बनी है? तो दोस्तों ये जो है घुड़सवारी में पहली बार किसी महिला को अर्जुन पुरस्कार दिया गया। अर्जुन पुरस्कार 26 लोगों को दिया गया है, जिसमें जिसमें दोनों हाथ नहीं होने के बावजूद एशियन पैरा गेम्स में आर्चरी में तीरंदाजी में धनुष चला करके गोल्ड जीत के लाने वाली जम्मू कश्मीर की एक बच्ची, जिसकी उम्र बहुत कम होगी, 12-15 साल की होगी, शीतल देवी को अवार्ड मिला है। दोनों हाथ नहीं है और तीरंदाजी में दोस्तों उसने अर्जुन और कर्ण को पीछे छोड़ दिया। सोचो, वो शीतल देवी को दोस्तों जो है ये अवार्ड मिला है। तो शीतल देवी हो गई, मोहम्मद शामी हो गए, ऐश्वर्य सिंह तोमर हो गए, दिव्य कीर्ति सिंह हो गए, है ना, ऐसे न जाने कितने जो है खिलाड़ियों को अलग अलग गेम के लिए अवार्ड मिला है। 26 एरिया में, 26 एरियाज में ये अवार्ड दिया गया है। जबकि खेल रत्न पुरस्कार जो है वो चिराग शेट्टी और सात्विक साईराज को दिया गया। दिव्य कीर्ति ने ड्रेसेस में दोस्तों गोल्ड जीता था। ड्रेसेस का मतलब होता है घुड़सवारी। अभी आया था, पूछा था कि रेगट्टा का मतलब क्या होता है? रेगट्टा का मतलब होता है नौका दौड़। ये क्वेश्चन अभी 31 दिसंबर को, अभी 10-15 दिन, 10-12 दिन पहले ही पूछा गया था। तो दोस्तों ये है पूरी लिस्ट एशियन गेम्स की, जिसमें आर वैशाली जो एट्टी फोर्थ ग्रैंड मास्टर है वो भी दिख रही हैं। एक से एक लोग दोस्तों यहाँ पे अंतिम पंघाल जो यू डब्ल्यू डब्ल्यू की पर्सन ऑफ द ईयर है वो भी दिख रही है, रेसलिंग वाली। एक से एक लोग जो है यहाँ पे सम्मान पाए हैं। दोस्तों इसके बाद अगर हम लोग बात करें तो मौलाना अबुल कलाम आजाद ट्रॉफी भी दी गई है। और आपको यहाँ पे मैं क्वेश्चन पूछना चाहूंगा, एडवेंचर स्पोर्ट्स के लिए कौन सा अवार्ड दिया गया यहाँ पे? एडवेंचर स्पोर्ट्स के लिए कौन सा अवार्ड दिया गया 9 जनवरी को राष्ट्रपति जी के द्वारा, बताइएगा। एडवेंचर स्पोर्ट्स के लिए कौन सा अवार्ड दिया जाता है? तो पहले नंबर पे गुरु नानक देव यूनिवर्सिटी, दूसरे नंबर पे लवली प्रोफेशनल यूनिवर्सिटी और तीसरे नंबर पे कुरुक्षेत्र यूनिवर्सिटी। यानी सब वही पंजाब, अमृतसर और ये कुरुक्षेत्र, हरियाणा। आप सोचो खेल में खाली वहां की यूनिवर्सिटी कितना बढ़िया काम करती है। अभी देखो तो खेलो इंडिया यूथ गेम जो यूपी में हुआ वो जीता कौन? पंजाब यूनिवर्सिटी। तीसरी बार हुआ, पहली बार भी पंजाब यूनिवर्सिटी जीती थी और तीसरी बार भी पंजाब यूनिवर्सिटी जीती। बीच वाली जो हुई थी वो जैन यूनिवर्सिटी में हुई थी बेंगलोर में, तो उसने चीटिंग करके वो जीत गई।
क्योंकि भाई होस्ट हो तो तुम कुछ भी नियम बना लो, वो ज्यादा मेडल जीत गए। रेलवे रेलवे बोर्ड के संचालन सदस्य, संचालन और व्यवसाय विकास, ऑपरेशन एंड बिजनेस डेवलपमेंट के पद पर किसे नियुक्त किया गया है? तो दोस्तों ये सीमा कुमार को नियुक्त किया गया है। दोस्तों अभी रेलवे बोर्ड की हेड जय जया वर्मा सिन्हा बनी थी, ये उन्हीं की फोटो है जो रेलवे बोर्ड की हेड है। पहली बार कोई महिला हेड बनी थी दोस्तों, अनिल लोहाटी की जगह पे बनी थी। दोस्तों अगर अभी देखा जाए तो रेलवे बोर्ड के भी सेक्रेटरी अरुणा नायर बनी थी। भाई साहब खाली रेलवे बोर्ड में महिलाएं भर देंगे क्या? ये अश्विनी वैष्णव क्या कर रहे हैं? रेलवे बोर्ड की सदस्य भी महिला, रेलवे बोर्ड की हेड भी महिला, रेलवे बोर्ड की सेक्रेटरी भी महिला। निविया इंडिया की एमडी गीतिका मेहता चुनी गई है महिला। महाराष्ट्र में फर्स्ट वीमेन डीजीपी रश्मि शुक्ला चुनी गई है। अदानी पोर्ट के सीईओ अश्विनी गुप्ता चुने गए। इंडियन ओलंपिक एसोसिएशन के सीईओ रघुराम अय्यर चुने गए। तो दोस्तों एक बात याद रखना जीवन में कि पुरुषों तुम किसी और बिरादरी को मत देखो, भगवान ने दो ही बिरादरी बनाई है, पुरुष और स्त्री। और आप देखो तो स्त्रियां जितनी तेजी से जेंडर गैप कम हो रहा बढ़ रही है, उस तरीके से पुरुषों की अपॉर्चुनिटी कम होती जा रही है। चाहे आप देखो तो वैक्सीन बनाने में भी महिलाएं आगे निकल गई, क्योंकि लड़के सिगरेट पीने चले जाते थे, गुटखा पान मसाला खाने चले जाते थे बीच बीच में। तो गांव में भी देखो तो सेल्फ हेल्प ग्रुप में जो है महिलाएं आगे कर चल रही हैं, निवेशक दीदी बन रही हैं, ड्रोन दीदी बन रही है, लखपत दीदी बन रही है, वन ग्राम पंचायत वन बैंक मित्र सखी बन रही हैं। महिलाएं बिजनेस में, स्टार्टअप इंडिया में, प्रधानमंत्री मुद्रा योजना में सबसे ज्यादा लोन ले रही हैं। नौकरी में जाओ तो इंटरव्यू में लड़कियों का सिलेक्शन पहले हो रहा है, सर्विस इंडस्ट्री में लड़कियां आगे जा रही हैं। तो तुम्हें किसी और बिरादरी से खतरा नहीं है, बस स्त्री से खतरा है, क्योंकि वो स्त्री है, कुछ भी कर सकती है। दोस्तों एलिजाबेथ बॉर्न के इस्तीफे के बाद गैब्रियल अटल को किस देश का नया पीएम चुना गया है? तो ये फ्रांस के नए पीएम चुने गए। और फ्रांस के राष्ट्रपति जो है वो है इमैनुअल मैक्रॉन, ये तो पीएम है। तो प्रेसिडेंट जो है दोस्तों वो 26 जनवरी को रिपब्लिक डे को चीफ गेस्ट बन रहे हैं।
ठीक है, बात समझ में आ रही है? पतिराम कह रहे हैं मैं तो हाउसमैन बनने के लिए रेडी हूं। बेटा एक कड़वा सच याद रखो कि अगर आ, आदमी और लड़के और लड़की का अफेयर चल रहा है, लड़का सफल हो जाता है तो वो उस लड़की से शादी कर लेता है जो जिससे वो प्यार करता था। लेकिन अगर इसका विपरीत हो जाता है, लड़की सफल हो जाती है और लड़का वहीं रह जाता है बेरोजगार, तो फिर लड़की सिंपल सी बात कहती है कि अब्बू नहीं मानेंगे। यही बात बेटा कड़वा सच है, इसको याद रख लो। इसीलिए राजड़ा पिक्चर में कहा गया था कि मोहल्ले का प्यार अक्सर जो है डॉक्टर इंजीनियर उठा के ले जाते हैं। तो दोस्तों फ्रांस की कैपिटल जो है वो पेरिस है, इमैनुएल मैक्रोन प्रेसिडेंट है, प्राइम मिनिस्टर है गैब्रियल अटल और ऑफिशियल लैंग्वेज है फ्रेंच। अब पेरिस में OECD का हेडक्वार्टर है, एफएटीएफ का हेडक्वार्टर है और इंटरनेशनल एनर्जी एजेंसी का हेडक्वार्टर है। रेणुका कह रही सारे एक जैसे नहीं होते सर। तो बता, एक एग्जांपल बता दो रेणुका कि ये ये मैं नहीं कह रहा हूं कि लड़कियों की गलत बात है, लड़का ही बर्दाश्त नहीं करेगा। लड़की अगर उससे ज्यादा सफल है ना तो लड़का ही उसकी जिंदगी को नरक कर देगा। क्योंकि एक अभिमान मूवी देखी थी अमिताभ बच्चन वाला, तो इसलिए जब भी लड़की जो है ज्यादा सफल हो जाती है तो फिर वो अपने से ऊंचे ओहदे के व्यक्ति से शादी करना चाहती है और उनके पिताजी भी वैसा ही लड़का खोजते हैं कि हमारी लड़की अब बैंकर है तो वो जैसे कि सरकारी नौकरी वाला ही कोई मिल जाए, आईएएस है तो आईएएस ही कोई मिल जाए, डॉक्टर है तो डॉक्टर ही मिल जाए, सॉफ्टवेयर इंजीनियर है तो सॉफ्टवेयर इंजीनियर ही मिल जाए। तो दोस्तों यही कड़वा सच है। दोस्तों अगर हम लोग बात करें तो United Nation Conference on Trade and Development, Prime Minister of Bangladesh Sheikh Hasina, ये क्या है यार, पांचवी बार प्रधानमंत्री बनी है प्राइम मिनिस्टर बांग्लादेश की शेख हसीना। और इजिप्ट के जो है वो तीसरी बार बने हैं अब्दुल फतेह अल सीसी। ओके, अभी जो है भूटान वाले जो बने हैं वो दूसरी बार बने हैं। दोस्तों वर्ल्ड हिंदी डे हर साल 10 जनवरी को मनाया जाता है। विश्व हिंदी दिवस की थीम क्या है? तो वर्ल्ड हिंदी डे की थीम जो है वो दोस्तों वो है Hindi bridging traditional knowledge and artificial intelligence.
Hindi bridging traditional knowledge and artificial intelligence. दोस्तों ये वर्ल्ड हिंदी डे वैसे तो 14 सितंबर को मनाया जाता है, अरे हमारा हिंदी दिवस, लेकिन वर्ल्ड हिंदी डे 10 जनवरी को मनाने लगे दोस्तों जब से विश्व हिंदी सम्मेलन होने लगा, विश्व हिंदी सम्मेलन होने लगा तब से इसको मनाने लगे। डॉक्टर मनमोहन सिंह जी ने दोस्तों 10 जनवरी को हिंदी दिवस के रूप में मनाना शुरू किया था, जबकि इंदिरा गांधी जी के समय विश्व हिंदी सम्मेलन भारत में हुआ था तब। पिछली बार विश्व हिंदी सम्मेलन दोस्तों कहाँ हुआ था? फिजी की कैपिटल सुवा में हुआ था। इस बार तो दिख ही नहीं रहा है। इस बार ना विश्व हिंदी सम्मेलन का जिक्र हुआ कि वर्ल्ड हिंदी सम्मेलन कहाँ हुआ, ना इस बार एनआरआई सम्मेलन की बात हुई कि एनआरआई डे कहाँ मनाया, जबकि 9 जनवरी को एनआरआई डे मनाते हैं, हर बार कोई सम्मेलन होता था। इस बार केवल वाइब्रेंट गुजरात समिट की बात हो रही है। बताओ, जो कि एक राज्य का प्रोग्राम है उसको नेशनल प्रोग्राम बना दिया, जो नेशनल प्रोग्राम था उसको खा गए। वाह रे गुजराती मोदी जी वाह, हम लोग को खाली जो है कि लॉलीपॉप थमा के सारा इंडस्ट्री जो है गुजरात में सेट कर रहे हैं आप। हम लोग को थमा देते हैं मंदिर मस्जिद और गुजरात को थमा देते हैं सारी दुनिया की इंडस्ट्रीज, सारी दुनिया के राष्ट्रपति गुजरात में। दोस्तों इंडिया इंटरनेशनल, आप देखिए ये पीआईबी कॉलम जो मैंने शुरू किया है उसको देखते हैं। India international science festival promo film and brochure release हुआ है uh, फरीदाबाद हरियाणा में। इंडिया इंटरनेशनल साइंस फेस्टिवल कहाँ हुआ दोस्तों? फरीदाबाद हरियाणा में। फरीदाबाद हरियाणा में ही माता अमृतानंदमयी का सबसे बड़ा प्राइवेट हॉस्पिटल है, सबसे बड़ा प्राइवेट हॉस्पिटल है। ठीक है, बात समझ में आ रही है? चलिए, बहुत बढ़िया, शानदार, जिंदाबाद, जबरदस्त। तो दोस्तों ट्रांसलेशन स्वास्थ्य विज्ञान और प्रौद्योगिकी संस्थान में इसका आयोजन किया गया। दोस्तों प्रधानमंत्री PM to inaugurate 27th national youth festival in Nashik Maharashtra on 12 January. 12 January को दोस्तों ये युवा महोत्सव का आयोजन क्यों करेंगे? क्योंकि 12 जनवरी जो आज है, 12 जनवरी, आज ये महाराष्ट्र जा रहे हैं, ट्रांस हार्बर लिंक का उद्घाटन करेंगे। आज युवा डे भी है दोस्तों, यूथ डे है, क्योंकि आज स्वामी विवेकानंद जी का जन्मदिन है, बर्थडे है, जिन्होंने 1893 में न्यूयॉर्क में जाकर के वर्ल्ड हिंद, वो जो विश्व धर्म सम्मेलन में ऐसा ऐतिहासिक स्पीच दिया था कि जो इनको इंपॉर्टेंस नहीं मिल रहा था, ऐसी स्पीच दी कि अमेरिका के हेड, हेडलाइंस में इनको प्रमुखता से छापा, जबकि इनको बोलने के लिए भी समय नहीं दिया जा रहा था। तो दोस्तों ऐसा स्पीच की जो आज भी याद किया जाता हो, 1893 में बोला गया स्पीच जिसको आज भी याद किया जाता हो, वो है स्वामी विवेकानंद जी और उनकी दोस्तों जयंती है। और राष्ट्रीय युवा दिवस के अवसर पर देश के सात जिलों में जिला स्तरीय मेगा कार्यक्रम का आरंभ आरंभ होगा। स्वामी विवेकानंद जी को पुष्पांजलि भी अर्पित की जाएगी।
ठीक है, तो इस बार का युवा महोत्सव कहाँ हो रहा है दोस्तों, ये बात भी याद रखना है, नासिक में हो रहा है। ये वही नासिक है जो सुपनका की नासिका के लिए जाना जाता है, जो दंड वन, दंडकारण्य का वन था, जहां कुंभ मेला भी लगता है और जहां त्र्यंबकेश्वर महादेव भी हैं। दोस्तों यहीं पे सुपनका की नाक काटी गई थी, यहीं से सीता गुफा है, यहीं पे सीता जी का जो है हरण भी हुआ था, यहीं पे जटायु, बहुत सारे स्थल हैं दोस्तों यहाँ पे नासिक में। नासिक में ही आपका नोट भी छपता है, नासिक में ही आपके स्टैम्प पेपर भी छपते हैं। नासिक में ही दोस्तों अंगूर की एक प्राइवेट मंडी बनाई गई थी किसी कंपनी के द्वारा, उस कंपनी का नाम पिछले साल पूछा गया था कि भारत की पहली प्राइवेट किसान मंडी किस कंपनी ने डेवलप करी। दोस्तों ministry of textile organising hackathon on fostering innovation in technical textile hackathon on unleashing creativity in textile technical textile अंदर भारत टेक्स 24। एक हैकाथॉन, हैकाथॉन क्या होता है दोस्तों, जब कोई टेक्नोलॉजिकल चेंजेस होते हैं तो उसके लिए टेक्नोलॉजिकल प्रोफेशनल से कहा जाता है इस प्रॉब्लम का सॉल्यूशन जो दे देगा उसको हम अवार्ड देंगे। तो बड़ी-बड़ी टीमें और कंपनियां और बड़े-बड़े प्रोफेशनल्स और इंजीनियर्स लग जाते हैं उस काम में और उसका सॉल्यूशन देते हैं। तो दोस्तों वस्त्र मंत्रालय भारत टेक्स 24 के तहत टेक्निकल टेक्सटाइल के रूप में इनोवेशन को बढ़ावा देने के लिए एक हैकाथॉन का आयोजन कर रहा है और 5 फरवरी तक ये एप्लीकेशन आमंत्रित किए जा रहे हैं। जैसे आपका फॉर्म आता है वैसे उनका भी फॉर्म आता है। 26 और 29 फरवरी को इसका जो है होगा। टॉप 3 विजेताओं को टेक्-, टेक्निकल टेक्सटाइल में दोस्तों जो है अनुदान दिया जाएगा। ओके, क्लियर है? चलिए, टॉप 3 विजेताओं को टेक्निकल टेक्सटाइल में आकांक्षी इनोवेटरों का अनुसंधान और उद्यमिता के अनुदान के तहत वित्त पोषण के लिए विका, विका, विचार किया जाएगा। इसके तहत विजेताओं को अधिकतम 18 महीने की अवधि के लिए 50 लाख रुपए की राशि मिल सकती है। तो 50 लाख रुपए की राशि मिलेगी दोस्तों, ठीक है, वो भी मिलेगी नहीं, इनाम के रूप में नहीं मिलेगी, 18 महीने के लिए मिलेगी, यानी वापस ले लिया जाएगा, लोन है। इस बारे में प्रस्ताव hackathon Bharat tex 2024 subject line के साथ 5 फरवरी 2024 तक भेजे जा सकते हैं। Additional secretary Deendayal Upadhyay national rural livelihood mission Shri Charanjit Singh and SBI chief general manager Shri Shantanu Pendse sign MOU today on Swayam Siddha SBI's financial product to finance self help group women led enterprises in rural India. ठीक है, तो दोस्तों एसबीआई के साथ यहाँ पे अंत्योदय योजना का टाई अप किया जा रहा है। एसबीआई के कॉर्पोरेट ऑफिस मुंबई में ये ग्रामीण महिलाओं के लिए दोस्तों ये एमओयू किया जा रहा है। 2 करोड़ लखपत दीदी बनाने के लिए दोस्तों चरणजीत सिंह जी ने इसे एक महत्वपूर्ण कदम बताया है।
यूनियन मिनिस्टर श्री पुरुषोत्तम रूपाला जी है दोस्तों, सागर परिक्रमा के फेज 12 को वेस्ट बंगाल से शुरू कर चुके हैं। तो वेस्ट बंगाल से दोस्तों जो है इसे शुरू किया जा चुका है। पश्चिम बंगाल में सागर परिक्रमा चरण 12 का नेतृत्व किया। सागर परिक्रमा चरण 12 कार्यक्रम पश्चिम बंगाल के पूर्व मेदिनीपुर जिले के दीघा में शुरू हुआ है। श्री रूपाला ने लाभार्थियों के साथ बातचीत की है। तो दोस्तों ये जो है मछुआरों को और मछली किसानों को उनकी योजनाओं के लिए किसान क्रेडिट कार्ड, मत्स्य संपदा योजना जैसी योजनाओं के लाभों को बताने के लिए इस सागर परिक्रमा को शुरू किया गया था। करीब गुजरात से शुरू किया गया था मुझे लगता है, और अब देखिए वेस्ट बंगाल तक पहुंच गया, यानी वेस्ट से परिक्रमा करते करते ईस्ट तक पहुंच गया है सागर परिक्रमा का बारहवां चरण। ठीक है, सोलह हजार किसान क्रेडिट कार्ड भी डिस्ट्रीब्यूट किए गए दोस्तों। हैचरी, सजावटी मछली का इंसुलेटेड वाहन, मछली चारा भोजन, दुपहिया वाहन, ऑटो रिक्शा, बहुत सारी चीजें दोस्तों डिस्ट्रीब्यूट की गई। तो दोस्तों मेरी तबीयत नहीं ठीक थी इसलिए कल भी क्लास नहीं हुई थी। आज भी मैंने बैठ के ही पढ़ाया है क्योंकि मेरी हिम्मत नहीं हो रही थी खड़े होकर पढ़ाने की, लेकिन मैंने सोचा आपका नुकसान नहीं होना चाहिए मेरी तबीयत खराब में। गुरुमंत्र बैच इनरोल कर लीजिए क्योंकि गुरुमंत्र बैच की क्लास तो रोज हो रही है, ये कभी नहीं रुक रही है दोस्तों। गुरुमंत्र बैच की क्लास डेली हो रही है। एसबीआई के लिए दोस्तों इसमें 4 पीएम की क्लास है। मेंस इंटरव्यू के लिए तैयारी करने वाले भी जो एसबीआई पीओ में क्वालिफाई किए हैं 4 पीएम की क्लास देखिए, बैंकिंग अवेयरनेस की बेसिक कॉन्सेप्ट वाइज। 6 पीएम में मैंने sbi clerk मेंस के लिए और जो भी फरवरी तक एग्जाम है उनके लिए करंट अफेयर की क्लास शुरू करी है। तो अभी चौथी पांचवी क्लास उसकी हुई है। तो दोस्तों ये जो है बहुत जरूरी है, इसको आप लोग ले लीजिएगा वरना पछताने को रह जाएगा दोस्तों। क्योंकि अभी आपने देखा होगा कि जो बच्चे इंटरव्यू में आरआरबी पीओ में क्वालिफाई किए हैं उन सब ने 80-80 नंबर लाए हैं, पैंसठ पैंसठ नंबर लाए हैं और सबने इस बैच को इंपॉर्टेंस दिया कि सर के हमने बैच किए थे, सर का गेम चेंजर बैच किया था। ये गेम चेंजर बैच का अपडेटेड वर्जन है 4 पीएम क्लास, यानी कि लेटेस्ट अपडेट के साथ, तो इसको जरूर करिएगा, ठीक है। तो आपको नई चीजें भी पता चलेंगी कि नया क्या हुआ, और इंटरव्यू में नया चीज ही पूछता है। और आपके बैंकिंग करंट अफेयर तो ज़्यादा ही एक्टिव हो गए हैं, ज़्यादा ही वेटेज आ गया है, तो इसलिए गुरुमंत्र बैच को उसी लिए डिजाइन किया गया है। और इसका ओके टेस्टेड ये है, एसबीआई अप्रेंटिस में हाईएस्ट अटेम्प्ट दिया, एसबीआई पीओ में इसने हाईएस्ट अटेम्प्ट दिया। जब लोग 10-12 अटेम्प्ट किए तो हमारे गुरुमंत्र बैच के बच्चों ने 30 से ज्यादा 35 तक जो है दोस्तों 38 तक अटेम्प्ट किया है। तो ये GA by Piyush sir app पे भी अवेलेबल है और वेबसाइट पे भी अवेलेबल है। लिंक यहाँ पे मैंने दे दिया है, लाइव चैट में पिन कर दिया है। और दोस्तों आ, आपको पी एस आर 10 पे 10% का डिस्काउंट भी मिलेगा। तो चलिए दोस्तों आज के लिए इतना ही रखते हैं। थैंक यू सो मच, शुक्रिया, धन्यवाद, जय हिंद, जय Bharat, bye bye, take care, love you all, God bless you all, have a.